Kharif सीजन पर इस साल मौसम की मार पड़ी है। पहले मानसून की बेरुखी के चलते हुई कम बारिश की वजह से कई राज्यों में सूखे के हालात बने थे। इस वजह से धान की खेती पर असर पड़ा। मसलन धान की खेती के रकबे में कमी आई और इसे देखते हुए खाद्य मंत्रालय ने धान, दलहन और तिलहन के उत्पादन में कमी का अनुमान जारी किया। अब खरीफ सीजन की फसलों पर भारी बारिश की मार पड़ी है। इस वजह से कई राज्यों में खड़ी फसलें प्रभावित हुई हैं। वहीं फसलों में समय से पहले नमी की हालात बनने लगे हैं। ऐसे में अनुमान से कम उत्पादन की आशंका बढ़ गई है। बीते दिनों कई राज्यों में भारी बारिश हुई है, जिसमें पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड शामिल हैं। यही वह राज्य हैं जहां मानसून सीजन में बारिश ठीक हुई थी। मसलन कम बारिश की वजह से जिन राज्यों में धान की खेती का रकबा कम हुआ था, उन राज्यों में अधिक बुआई थी। इससे धान के औसत रकबे में सुधार हुआ था, लेकिन बीते दिनों हुई बारिश से धान की फसल प्रभावित हो चुकी है। बीते दिनों हुई भारी बारिश को कृषि विशेषज्ञ बेहतर नहीं मान रहे। उनका कहना है कि पंजाब में कई जगहों पर लगातार बारिश से खरीफ फसलों, खासकर धान और कपास को नुकसान हो सकता है। उनका मानना है कि फसलों की कटाई में देरी के अलावा बेमौसम बारिश ने केवल उपज बल्कि फसल की क्वालिटी को भी प्रभावित किया है। वहीं पंजाब कृषि विभाग के निदेशक का कहना है कि इस स्तर पर बारिश अगर दो से तीन दिन तक जारी रहती है तो खरीफ फसलें प्रभावित हो सकती हैं और ये धान की फसल की उपज के साथ साथ क्वालिटी को भी प्रभावित करेगा, जो कटाई के चरण में है। कई राज्यों में खरीफ सीजन की मुख्य फसल धान पककर तैयार हो गई है, जिसकी कटाई की प्रक्रिया शुरू होने को है, लेकिन बीते दिनों हुई भारी बारिश से फसलें खेत में ही गिर गई। कृषि विशेषज्ञों का कहना है कि हवा के साथ बारिश से धान की फसल चपटी हो गई है, जिससे फसलों की कटाई करना मुश्किल हो जाता है। हवा और भारी बारिश की वजह से धान की फसलें चपटी होने से एक तरफ जहां किसानों को कटाई में मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, तो वहीं इससे फसलों में नमी बढ़ जाती है। वहीं पंजाब कृषि विश्वविद्यालय का कहना है कि नमी का स्तर बढ़ने से क्वालिटी पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। ऐसे में अनाज के रंग बदलने की भी संभावनाएं हैं। कृषि विशेषज्ञों का कहना है कि बारिश का असर कपास की फसल पर भी पड़ेगा और बारिश और हवा के कारण पौधे से कपास के बीज जमीन पर गिर सकते हैं। पंजाब ने इस सीजन में तीस लाख चौरासी हजार हेक्टेयर रकबा धान का लगाया है और एक अक्टूबर से धान की सरकारी खरीद शुरू होगी। Bureau report, market times TV.